रोज बोले जाने वाले अंग्रेजी के वाक्यों में अंतर, लिखवाना चाहिए, छपवाना चाहिए, कटवाना चाहिए, बनवा दूंगा, खरीदवा दूंगा, मिलवा दूंगा, तोड़वा सकता हूँ, लिखवा सकता हूँ, खरीदवा सकता हूँ। ऐसे वाक्य देखने में तो एक तरह लगते हैं कि कोई काम करवाना चाहिए, लेकिन sentence बनेगा अलग-अलग तरीके से, कैसे बनेगा वो देखते हैं। रूल नंबर वन है कि कोई काम करवाना चाहिए, जैसे लिखवाना चाहिए, छपवाना चाहिए, कटवाना चाहिए, बुलवाना चाहिए, हंसवाना चाहिए। अब एग्जाम्पल से सीखेंगे, जैसे कि रूल नंबर वन में होगा तो मैं पत्र रोज लिखवाना चाहिए, तो sentence बनेगा you should get the letter written daily. Ravi को किताब छपवानी चाहिए, Ravi should get the book printed. हम लोगों को पेड़ नहीं कटवाना चाहिए, we should not get the tree cut down. अब यहाँ पर देखिए कोई काम करवाना चाहिए या कोई काम नहीं करवाना चाहिए, इसका जो स्ट्रक्चर यहाँ पर है सबसे पहले है सब्जेक्ट, जो कि नाउन या प्रोनाउन होगा, मतलब sentence में जो भी कोई काम करेगा। इसके बाद यूज करेंगे शुड प्लस गेट यूज होगा। इसके बाद यूज करेंगे वर्ब का, यहाँ पर यूज करेंगे ऑब्जेक्ट, और ऑब्जेक्ट के बाद यूज करेंगे वर्ब का थर्ड फॉर्म, और इसके बाद कोई भी अदर वर्ड आ भी सकता है, नहीं भी आ सकता है। Subject should get object V three plus other word. याद रखने का एक ही तरीका है कि आप इसे गेट लिखिए, get plus object plus V three, इतना याद रखिए, sentence आप आसानी से बना सकते हैं। क्या स्ट्रक्चर होगा, स्ट्रक्चर भी आपके दिमाग में छप जाएगा। प्रिया को अंग्रेजी बोलवाना चाहिए, Priya should get English spoken, spoken verb का थर्ड फॉर्म है, स्पीक का थर्ड फॉर्म। सुमन को उसको हंसवाना चाहिए, Suman should get him laughed, उसको मतलब हो जाएगा यहाँ पर हिम, क्योंकि ही का ऑब्जेक्टिव फॉर्म हिम होता है। Suman should get him laughed, Suman को उसको हंसवाना चाहिए। तो ऐसे ही sentences कई सारे बना सकते हैं, ऐसे ही आसानी से बनाए जा। रूल नंबर टू है, रूल नंबर टू का sentence है कोई काम करवा दूंगा, जैसे बनवा दूंगा, खरीदवा दूंगा, मिलवा दूंगा, सिखवा दूंगा, बुलवा दूंगा। अब sentence बनेगा कैसे ये देखना है, क्या इसका स्ट्रक्चर होगा, क्या इसका कॉन्सेप्ट होगा और sentence का क्या मीनिंग है। रूल नंबर टू है मैं सड़क जल्दी बनवा दूंगा। अब यहाँ पर कोई काम मैं खुद नहीं कर रहा, बल्कि मैं कोई काम करवा दूंगा, कोई करने वाला जो काम है वो कोई और है। तो sentence बनेगा I will get the road built soon. यहाँ पर बिल्ट के जगह पर रिपेयर्ड भी हम यूज कर सकते हैं कि I will get the road repaired.
I will get the road repaired soon, मैं सड़क जल्दी बनवा दूंगा। वो बाइक सस्ते दाम में खरीदवा देगा। He will get the bike purchased in cheap price. यहाँ पर आप देख सकते हैं कि सबसे पहले सब्जेक्ट, इसके बाद यूज किया जाएगा सब्जेक्ट के बाद will use किया जाएगा, इसके बाद यूज किया जाएगा गेट, इसके बाद कोई भी ऑब्जेक्ट आएगा, इसके बाद वर्ब का third form plus other word होगा। sentence आपको देखना है कि ये टेंस कौन से टेंस में, टेंस के अनुसार हेल्पिंग वर्ब आ जाएगा। तुम रोहित से ऑफिस में मिलवा दोगे। You will get Rohit met in the office. Meet का थर्ड फॉर्म मेट है। प्रिया कंप्यूटर सिखवा देगी। Priya will get computer taught. Priya will get computer taught. Priya computer सिखवा देगी। हम लोग सूरज को बुलवा देंगे। We will get Suraj invited. Invited invited के जगह पर कॉल्ड भी कर सकते हैं। We will get Suraj invited या फिर कॉल्ड। तो ऐसे ही sentences आप आसानी से बना सकते हो। कई सारे sentences हैं जो आसानी से बन जाएंगे, बस आपको समझना है। sentence पॉजिटिव में नेगेटिव में भी कर सकते हैं, अलग-अलग तरीके से sentence आप बना सकते हैं। रूल नंबर थ्री, कोई काम करवा सकता हूँ, जैसे कि तोड़वा सकता हूँ, लिखवा सकता हूँ, खरीदवा सकता हूँ, रखवा सकता हूँ, बात करवा सकता हूँ, मिलवा सकता हूँ, ऐसे sentences है। मैं यह मकान तोड़वा सकता हूँ, तो sentence बनेगा I can get this building broken. Break का थर्ड फॉर्म ब्रोकन हो जाएगा। I can get this building broken. वो कहानी लिखवा सकता है। He can get the story written. He can get the story written. वो कहानी लिखवा सकता है। प्रिया दुकान में सामान खरीदवा सकती है। Priya can get the product bought in the shop. Priya can get the product, product means सामान, बॉट मीन्स खरीदना और इन द शॉप मीन्स दुकान में। अमन वहां सामान रखवा सकता है, तो sentence बनेगा Aman can get the product kept there. Keep का थर्ड फॉर्म हो जाएगा kept. Aman can get the product kept there. Aman वहां सामान रखवा सकता है। रमेश मैनेजर से बात करवा सकता है। Ramesh can get the manager talked. यहाँ पर टॉक का थर्ड फॉर्म हो जाएगा टॉक्ड। ऐसे ही sentences आप आसानी से बना सकते हो, प्रैक्टिस कर सकते हो, स्ट्रक्चर ध्यान में रख सकते हो। स्ट्रक्चर यहाँ पर ये होगा सब्जेक्ट प्लस कैन आएगा plus get plus object plus verb का third form plus other word. ये स्ट्रक्चर है, इसके मदद से कई सारे sentences बनाए जा सकते हैं, आसानी से बना सकते हैं।
So guys, thanks for watching. That's all for today.